और शत्तिस गड़ से इस वक्त की बड़ी खबर कॉंग्रेस विधायक दल के नेता बने चरणदास महंत शत्तिस गड़ से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर दीपक बैज हार के बावजू भी बने रहेंगे PCC चीफ और राश्टिया महा सचिब केशी बैणु गोपा ने आदे की बड़ी खबर शत्तिस गड़ से और कॉंग्रेस विधायक दल के नेता बने हैं चरणदास महंत उनको नेता प्रितिपक्ष बनाया गया है और दीपक बैज हार के बावजू भी PCC चीफ बने रहेंगे राश्टिया महा सचिब केशी बैणु गोपा ने ये आदेश जारी कर दिये हैं चो चत्तिस गड़ से जबक की बड़ी कबर जहां पर चत्तिस गड़ में कॉंग्रेस ने हार के बाद बड़ा फैसला किया है और चरणदास महंत को नेता प्रितिपक्ष बनाया गया है बड़ी कबर बिधान सभा में नेता प्रितिपक्ष चरणदास महंत होंगे कॉंग्रेस बिधायक दल के नेता उनको बनाया गया है चुने गया है और दीपक बैज हार के बावजूद भी PCC चीफ बने रहेंगे यानि कि प्रदेश कॉंग्रेस के मैठी की कमान अभी तक दीपक बैज के हाथों में थी और आगे भी रहेगी राष्टिय मास्तिप केश जी ब्यानुक पान ने आदेश जारी कर दिया है बड़ी कबर 36 गड़ से जहां पर कॉंग्रेस ने हार के बाद बड़ा फैसला किया है चरणदास महंत को नेता प्रतिपक्ष बनाया गया है और कॉंग्रेस बिधायक दल के नेता बने हैं चरणदास महंत और दीपक बैज हर के बाद जूद भी फीस्टी से चीफ बने रहेंगे